36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामने आते हैं। उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अंपालना करते हुए देश से उगरबाद और आतें बात को समात किया जा सकता है। मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई। चोटी चोटी बेटियों के चोटियां चली गई। और आपके लिए तो एक आदमी मरा है साहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई। महोदै किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आश्यक है। कि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े बड़े युद्धों के परिणाफ बदल दिये गए हैं। कि आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंढ़े हुए हैं कि अपनी द्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं। क्योंकि महोदै भाविश्य में उन्हें कट घर में खड़े होने का डर सता रहा होता है। वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उकरबादी की राइफूल से निकलने वाली गोली को यह तेय करना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी। लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है, कि चाहे वो किसी निर्दोष को लगे या ना लगे, परंतु किसी निर्दोष को नहीं लगनी चाहिए, यदि ऐसा हुआ, तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, नहीं तिल का पार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महोदे, मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं, एक आत्म हत्या है, क्योंकि महोदे, फूल को श्रिंगार दो, ये मुम्किन नहीं, और एक वीर को जहनकार दो, ये मुम्किन नहीं, जो हात बांदे सेना क ऐसे मानवादिकार का पालन संभब नहीं, महोदे, आज सब्तिनिष्ठा के मारग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान, इन आतंकबादियों, इन पत्थरवाजों से डरता है, क्योंकि वो जानता है, कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टार गेट को हिट नहीं भी करेगी, तो अभी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच वो किसी निर्दोष को लग गई, तो महोदे हमें अपनी नोकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है, और महोदे, अपनी नोकरी को बचाने की खातिर, एक जवान आज यह सोचता है, कि चाहे साप मरे या न मत्रिक सुरक्षा की, और आज हमें ही नोकरी से निकाला जा रहा है, महोदे, जब पुलवाम में 44 जवान सहीद हुए, 36 गर में 76 जवान सहीद हुए, तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ, परन्तु जब जेनिव वि मारोगे हर घर से अब जल निकलेगा, तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेया की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ, कि उस घर में घुसकर मारेंगे, जिस घर से अब जल निकलेगा, वो कोख नहीं पलने देंगे, जिस कोख से अब जल निकलेगा, उठोगे इसके वीर ज अजमल कसाब जैसे आतंगी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजे खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अन्पाहला करते हुए आतंग बात और उग्रवास से कभी नहीं निपता जा सकता मानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों सीमा पर लान नही कर सकता है